नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Khana Pachana में। दोस्तों, क्या आपके घर में चीनी जो है पड़े पड़े चाशनी बन रही है और मलाई फ्रिज में रखे रखे मक्खन बन रहा है और मिल्क पाउडर का तो बूथा ही बन गया कि मुझे तो कुछ यूज़ ही नहीं कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, हम आज आपको बताते हैं इन तीनों चीज़ों से एक स्वीट डिश जिसका नाम है malai barfi. तो चलिए शुरू करते हैं malai barfi. तो ये हमने डेढ़ कप मलाई ली है, जो चार पाँच दिन की है, फ्रेश मलाई है ये। ज़्यादा पुरानी मलाई नहीं लेनी है, नहीं तो उसमें स्मेल आ जाएगी। तो ये फ्रेश मलाई है और ये आधा कप चीनी है और एक कप जो है मिल्क पाउडर है। तो हमने गैस ऑन कर दी है, उस पर कढ़ाई रख दी है और उसके अंदर अब हमने ये डेढ़ कप जो हमने मलाई ली थी वो हम, हमने रख दी है और मीडियम आंच पर हमने रखी है ये। तो अब हम इस मलाई को मेल्ट कर लेंगे अच्छे से, बिल्कुल स्लो आंच पे। और जब तक ये मेल्ट ना हो, इसके अंदर का जो पानी है सूख ना जाए, तब तक हम इसको चलाते रहेंगे। और चलाना बिल्कुल नहीं छोड़ना है, चलाते ही रहना है ताकि ये नीचे लग ना जाए। और दोस्तों, अगर ये malai barfi बनाने के लिए जो कढ़ाई आपने लेनी है उसका तला भारी होना चाहिए, मोटा हैवी होना चाहिए ताकि ये नीचे ना लगे और बराबर चलाते जाना है। तो दोस्तों, आज आपको हमने बहुत अच्छी डिश बतानी है जो मुंह में डालते ही घुल जाए और मिनटों में बन जाए, ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा। और ये जो malai barfi है आप 10-15 दिन तक फ्रिज में रख के खा सकते हो और बहुत ही tasty है और सबकी फेवरेट है malai barfi. तो अब ये हमारी मलाई को हम पिघाल रहे हैं पूरे चलाते हुए, चलाते ही रहना है इसको। और पूरा देखो ये मेल्ट हो गई है मलाई हमारी। और अच्छे से जब तक इसमें उबाल ना आ जाए, बबल्स ना बन जाए, तब तक इसको चलाना है। गाढ़ी भी हो जाएगी और पानी भी सारा सूख जाएगा। तो अब हम इसको चलाएंगे। और दोस्तों, अगर ये मेरी डिश आपको पसंद आ जाए तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और मेरे चैनल पे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना और साथ ही बेल आइकन को लगा, लगा जो है, बेल आइकन जो है उसको प्रेस करना ना भूलें। अब हमारी मलाई काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है और अब हमने उसमें चीनी डाल दी है। अब ये चीनी और मलाई को बहुत अच्छे से हिलाते रहना है ताकि ये नीचे ना लगे और चीनी बिल्कुल पानी बन जाए। चलाते रहना है, बिल्कुल चलाना नहीं छोड़ना है, वरना ये सारा जल जाएगा। और अगर इसमें ज़रा सा भी नीचे लग गया तो इसमें काफ़ी बुरी तरह से स्मेल आएगी और कड़वा स्वाद आएगा इसका। तो इसको चलाते ही रहना है और आंच अब थोड़ी मीडियम कर देनी है, स्लो। पहले हमने बिल्कुल स्लो रखी थी, अब मीडियम कर देनी है आंच।
अब हम इसमें इलायची पाउडर डालेंगे। अगर दोस्तों आपके घर इलायची पाउडर नहीं है तो कोई बात नहीं, इलायचियाँ तो रखी होंगी तो इलायचियों को कूट लेना, उसमें थोड़ी सी चीनी के दाने डाल के कूटना। खाली इलायची के दाने नहीं कूटे जाएँगे तो उसमें थोड़ी सी चीनी डाल के कूट लेना, वो अच्छे से बारीक हो जाएगी। तो अब हमने एक छोटी चम्मच इलायची पाउडर डाल दिया है ताकि इसका फ्लेवर बर्फ़ी में बहुत अच्छा आएगा। तो अब हम इसको और चलाएँगे। इसको पकाना है काफ़ी अच्छे से चीनी और इस मलाई को, ताकि मिश्रण काफ़ी गाढ़ा हो जाए। अब हमारा ये मिश्रण काफ़ी गाढ़ा हो गया, पानी सूख चुका है, चीनी का भी और मलाई का भी। अब हमने इसमें पाउडर डाल दिया है, मिल्क पाउडर डाल दिया है, जो कि मैंने अमूल पाउडर लिया हुआ है और बहुत ही tasty है ये। तो अब हमने इसको फिर से आँच जो है धीमी कर देनी है, स्लो आँच पे पकाना है बिल्कुल, और चलाते रहना है बराबर, वरना ये जल जाएगा। मैं बार बार आपको बता रही हूँ कि इसको चलाते रहना है, चलाना बंद नहीं करना है। और साइड में जो लगा हुआ है ये पाउडर, ये भी साथ में बीच में मिलाते रहना है, तो अच्छे से चलाते रहना है। और देखिए ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है, काफ़ी हद तक ये गाढ़ा हो गया है। अब हमारा ये बन चुका है मिश्रण। अब हमने एक थाली ली और उसको ग्रीस कर लिया है, देसी घी हमने लगा दिया है। अब उसमें ये सारा मिश्रण डाल के अच्छे से चारों तरफ फैला लेना है। हमने सारा मिश्रण डाल दिया और अच्छे से बराबर चारों तरफ फैला दिया है। और अब इसको 10-15 मिनट तक जमने देना है, ठंडा हो जाएगा, फिर इसके पीसेस काट लेने हैं। और देखिए ये हमारी malai barfi तैयार हो गई है।